साथियों नमस्कार। साथियों, हर वर्ष आपकी बोर्ड एग्जाम में पाँच अंक में ग्राफ बनाने के लिए प्रश्न पूछा जाता है कि ग्राफ को बनाइए, लेकिन graph kaise बनाए जाते हैं, ग्राफ में कौन-कौन सा पॉइंट लिखना जरूरी होता है जिससे कि आपको पूरे पाँच अंक मिल सके। बहुत सारे ऐसी वहां पे पॉइंट आप गायब कर देते हैं जिसके कारण आपको पांच अंक नहीं मिल पाते हैं। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि किस प्रकार से आप ग्राफ को बहुत ही आसान तरीके से बनाओगे और आपको पूरे पांच में पांच अंक मिलेंगे। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से रहेगा क्वेश्चन पेपर में और ग्राफ कुछ इस प्रकार से बनाया जाता है। अब ये इस प्रकार जो ये ढांचा देख रहे हो ना, अगर इसमें कोई भी ऐसा पॉइंट अगर आप गायब करते हो तो आपको नंबर नहीं मिलेगा, और मिलेगा भी तो कम मिलेगा। जैसे यहाँ पे देख रहे हो कि यहाँ पे एक समीकरण दिख रहा हो, दिख रहा है आपको, यहाँ पे भी एक समीकरण दिख रहा है, यहाँ पे ए दिख रहा है, बी दिख रहा है। क्या इसे लिखना जरूरी है? बिल्कुल इसे लिखना जरूरी होता है। तो कैसे आपको एक एक स्टेप जो है ना वो आपको फटाफट से मैं बता रहा हूं कि कैसे आप बना पाओगे और आपको कैसे समीकरण युग्म को हल करना बहुत ही आसान तरीके से। आप जो कंफ्यूजन में रहते हो ना, तो आज से आपकी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। मैं बता दूं सबसे पहले कि देखो यार, आपको दो पेज मिलेंगी, एक पेज इस प्रकार से मिलेगी जिसपे आप इस समीकरण को हल करोगे और ये आपका ग्राफ का पेज मिलेगा। इस ग्राफ पे हालांकि लाइटिंग की वजह से आपको स्पष्ट नहीं दिख रहा होगा, लेकिन आप ग्राफ के कॉपी को जानते होंगे, ये इस तरीके से आपको मिलेगा, ठीक ना। चलो सबसे पहले आपको देखना ब्लैक पेन उठाना है, ठीक है। और एक प्यारा सा वर्ड यहाँ पे जो मैं बार बार कहता हूँ यार, लिखना होगा आपको हल। हल लिखने के बाद से यहाँ पे देखोगे समीकरण युग्म में लिखा गया है, है ना। तो आप लिखोगे समीकरण युग्म, जो कि काम आप ब्लू पेन से करोगे। किसे करोगे? ब्लू पेन से। लेकिन उसके पहले यार चैनल को सब्सक्राइब कर दो प्लीज, जिससे आगे से क्लास मिले, और लाइक करके शेयर कर दो, ठीक है। यहाँ पे लिखना समीकरण युग्म। अब जो समीकरण युग्म दिया गया है, ठीक है, समीकरण युग्म। अब समीकरण युग्म में क्या दिया गया है? सबसे पहला x प्लस थ्री वाई बराबर सिक्स, इसे आप समीकरण नंबर वन मान लेना, ठीक है। दूसरा दिया गया है टू एक्स माइनस का थ्री वाई बराबर का ट्वेल्व, यानी कि बारह, ये समीकरण नंबर दो मान लेना। हर एक पॉइंट में जो आपको बता रहा हूं ना, उसे एक एक पॉइंट जरूर लिखना। अब उसके बाद से यहां पे फिर ब्लैक पेन उठाना है और लिखना है समीकरण नंबर एक का हल। क्या लिखोगे? समीकरण एक का हल, ठीक है। चलो अब जब समीकरण एक का हल लिखोगे तो समीकरण एक भाई साहब देखना पड़ेगा मेरा क्या है। तो समीकरण एक जो है वो क्या चीज है, x प्लस थ्री वाई बराबर सिक्स, यानी कि यानी कि x बराबर क्या हो जाएगा, सिक्स माइनस का थ्री वाई, है ना, ये हो जाएगा हम लोग का। अब ये x कैसे आया, ये x बराबर three six minus three y कैसे आया, ये इसको पक्षांतरित करना पड़ा मुझे, ठीक है। अब चलो, अब क्या करना, यहाँ पे बक्स बना लेना और इसे बक्स को बनाना तो ब्लैक पेन से बनाना ताकि बहुत ही सुंदर दिखे। यार पांच नंबर आपको लेके आना है ना, तो थोड़ा सा तो आपको मेहनत करना पड़ेगा, थोड़ा सा अच्छे से आपको बनाना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पे आप लिख सकते हो x और यहाँ पे लिख सकते हो y, ठीक है। अब आप क्या करना, यहाँ पे पेज के लास्ट में, ठीक है, मैं तो यहाँ पे करके आपको दिखा देता हूँ, लेकिन पेज के लास्ट में आपको क्या करना है, रफ कार्य करना है। क्या करना है आपको, रफ कार्य। अब रफ कार्य में क्या करना है, यहाँ पे जो समीकरण हम लोग को अंतिम ही निकल के आया x बराबर सिक्स माइनस का थ्री वाई, ठीक है। आप ऐसे अपने मन में भी कर सकते हो, लेकिन मैं चाहूंगा आप रफ कार्य में से करो ताकि गलती ना हो जाए। जैसे यहाँ पे है x बराबर सिक्स माइनस का थ्री वाई, मुझे यहाँ से x की वैल्यू प्राप्त करनी है। अब देखो यही सोचना होता है। अब यहाँ पे सोचो कि y के स्थान पे मैं क्या रखूं ताकि आसानी से मुझे x की वैल्यू मिल जाए। तो आप कहोगे सर मैं अगर y के जगह जीरो रख देता हूं तो मुझे x की वैल्यू आसानी से फाइंड हो जाएगी, मुझे मिल जाएगा। तो x बराबर सिक्स माइनस थ्री और y के जगह मैं रख दिया जीरो, डन है। तो मुझे x की बराबर क्या आ जाएगी, x six और थ्री माइनस थ्री में जीरो से करेंगे तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, यानी कि माइनस का जीरो, यानी x बराबर हम लोग हो गया सिक्स। यानी हमने अगर y का मान जीरो रखा तो x का बदले कितना आया, सिक्स आया। तो यही चीज यहां पे लिख लेना, अगर मैंने y के जगह जीरो रखा तो x के बदले सिक्स आया, ठीक है। लेकिन ये मान जो है ना कम से कम दो करना, दो से कम मत करना। हालांकि बहुत जगह तीन चार भी किया जाता है, उससे कोई मतलब नहीं यार, मैं कहूँगा दो में ही आपका आंसर आ जाएगा। तीसरा स्टेप लिखने की कोई समस्या, कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब एक बार और फिर सोचना है कि मैं y के जगह पे क्या रखूं जिससे कि हमारा x की वैल्यू आ जाए। तो मैं अब जीरो के जगह बाद से एक रखूंगा, है ना। अब एक एक स्टेप बढ़ाना, जीरो के बाद वन, वन के बाद टू, टू के बाद थ्री, देखना कि बट्टा में ना आए। हालांकि बट्टा में भी आएगा तभी आंसर आता है, लेकिन बट्टा में जब आता है ना तो पॉइंट में आंसर आ जाएगी एक्स की, और उसे थोड़ा सा रखना थोड़ा आपके लिए कठिन हो जाता है, ठीक है। और जैसे ही जो देखोगे यार बट्टा आ रहा है उसे छोड़ देना, फिर दूसरा अंक ले लेना, ठीक है, ओके डन। जैसे x बराबर क्या था, सिक्स माइनस का थ्री वाई था, थ्री वाई। अब मैं y के जगह वन रखूंगा, जब x बराबर हो तब तब x बराबर क्या हो जाएगा, सिक्स माइनस का थ्री, y की जगह वन, तो x बराबर हो जाएगा सिक्स माइनस का थ्री, स्केल टू हो जाएगा हम लोग का, यानी कि थ्री आ जाएगा। यानी कि x के बदले हम लोग का कितना आया, तीन। कब आया, जब हमने y के बदले वन रखा तो x के बदले हम लोग का यहाँ पे थ्री आया है, ओके। अब देखो भाई साहब, ये पहला जो है वो समीकरण हम लोग का बन करके रेडी हो चुका है। अब मैं चाहूंगा आपसे कि पहले समीकरण अगर आपको मिल गया है तो पहले समीकरण का आप आलेख खींच दें, जिससे समस्याएं ना हो, जिससे दिक्कत ना हो, जिससे परेशानी ना हो। तो आइए मैं खींचता हूं। तो ये रहा भाई साहब आपका ग्राफ का पेज, ऐसा ही आपको मिलेगा। आपको आपको क्या करना है, यहाँ पे पेंसिल उठाना। हालांकि मुझे तो पेन से बनाना पड़ेगा यार, ठीक है। ग्राफ की अगर पेज आपको अच्छे से नहीं दिख रही होगी तो समझ आना है कि ये ग्राफ का है। आपको इसके पेज के बीचों बीच में, ठीक है, आपको ये लाइन खींचना, ठीक है, और इसे तल बनाना, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे बना लिया एक, ठीक है, और इसी के फिर समानांतर, मतलब इसी के यहाँ पे इस तरीके से एक्स और वाई वाला आप लोग अक्ष खींच देना, ठीक है। इसको यहाँ पे तीर का सिंबल जरूर देना, हर एक पॉइंट को ध्यान से समझना, ठीक है। एक एक स्टेप गायब करोगे, तीर का आप पॉइंट नहीं दोगे तो फिर क्या हो जाएगा, वो आपका रेखाखंड हो जाएगा, लेकिन इसमें रेखा खींचना होता है, ठीक है। अब जानते हो ना, देखो दोनों तरफ अगर तीर रहता है तो इसे रेखा कहते हैं, दोनों तरफ में किसी तरफ तीर नहीं रहता उसे रेखाखंड कहते हैं, और सिर्फ एक तरफ तीर रहता है उसको किरण कहते हैं, ठीक है। तो आपको हमेशा रेखा खींचना है, ठीक है, यानी कि दोनों तरफ तीर का सिंबल जरूर हो। अब देखो जो दाहिने तरफ होता है ना, हर एक स्टेप समझना, वो आपका होता है एक्स की पॉइंट, यानी आप इधर लिखोगे एक्स। जो बाएं तरफ होता है वो होता है माइनस का एक्स, तो लिखोगे माइनस का एक्स। ऊपर जो होता है वो आपका होता है वाई, तो यहां पे लिख दोगे आप वाई, और नीचे जो होता है उसे लिख दोगे आप माइनस का वाई। डन है, सही है, ओके डन। अब देखना एक एक कोठे के बाद देखना उसमें एक बड़ा सा लाइन होगा, थोड़ी सी मोटा लाइन होगा, आप ग्राफ के कॉपी ले लेना, और उसमें फिर दस छोटी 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 मतलब पतली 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 लाइन होती है, ठीक है। तो जो दस लाइनों के बीच एक मोटा लाइन होगा ना, उस पर पॉइंट लगाना, ठीक है, हर उसी समानांतर मतलब सबका पॉइंट लगाना। जैसे मैं एक यहाँ पॉइंट लगा लेता हूँ, ठीक है, और मैं इसको लिख लेता हूँ वन, फिर मैं यहाँ पॉइंट लगाता हूँ, यहाँ पे लिख लेता हूँ टू, यहाँ पे पॉइंट लगाता हूँ, यहाँ पे लिख लेता हूँ थ्री, यहाँ पे पॉइंट लगाता हूँ, यहाँ पे फोर, यहाँ पे लगाता हूँ फाइव, यहाँ पे हो जाएगा मुझे सिक्स, यहाँ पे हो जाएगा सेवन, यहाँ पे हो जाएगा एट। अब जहाँ मन करे तहाँ तक लगा सकते हो, नहीं लगाना छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसी तरीके से सब तरफ करना होगा। डन है, चलो भाई साहब आधा अधूरा वीडियो मत देखना क्योंकि पाँच नंबर की बात है। यहाँ पे हो जाएगा फिर वन, यहाँ पे हो जाएगा टू, सब माइनस में होता तो माइनस लगा सकते हो, ठीक है। यहाँ पे होगा माइनस का थ्री, यहाँ पे होगा माइनस का फोर, यहाँ पे होगा माइनस का फाइव, यहाँ पे होगा माइनस का सिक्स, यहाँ पे होगा माइनस का सेवन, यहाँ पे होगा माइनस का एट, यहाँ पे होगा माइनस का नाइन। डन है। फिर इधर, इधर क्या है, फिर इधर माइनस में फिर जाएगा तो हो जाएगा माइनस का वन, ठीक है, या माइनस का टू, यहाँ पे जाएगा माइनस का थ्री, यहाँ पे जाएगा माइनस का फोर, यहाँ पे जाएगा माइनस का फाइव, यहाँ पे जाएगा माइनस का सिक्स, यहाँ पे जाएगा माइनस का सेवन, यहाँ पे जाएगा माइनस का एट, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है, नौ तक नहीं गया तो बढ़ा भी सकते हो, नहीं तो यहीं पे भी रखोगे कोई समस्या नहीं है। फिर यहाँ पे क्या करोगे, वन, यहाँ पे क्या करोगे टू, फिर यहाँ पे थ्री, फिर यहाँ पे फोर, यहाँ पे फाइव, यहाँ पे सिक्स, यहाँ पे सेवन और यहाँ पे आप कर सकते हो एट। डन है। चलो अब मुझे यहाँ पे आलेख खींचना है। ये तो हर एक ग्राफ में आपको करना होगा, बहुत ही आसान तरीके से, बहुत अच्छे पॉइंट से। डन है। अब देखना एक एक पॉइंट, और मैंने अभी तक आपको जो पॉइंट यहाँ पे लिखा यहाँ पे उसको जरूर लिखना। ये आपका रफ कार्य है, इसे लिखोगे तभी ठीक है, नहीं लिखोगे तभी ठीक है। ये रफ कार्य में करना है, लेकिन रफ कार्य करने के बाद इसे कट जरूर कर देना कॉपी जमा करते वक्त। डन है। चलो अब देखना ध्यान से क्या है, अब आलेख खींचेंगे, ठीक है, पहले ही सब नहीं बना लेंगे ताकि कंफ्यूजन हो जाता है। पहले क्या करेंगे देखो, एक्स और वाई में पहला पॉइंट क्या है कि यदि वाई के स्थान पे जीरो है तो एक्स के स्थान पे सिक्स आया है। तो मैं ग्राफ के पेज पे चलूंगा और मैं एक्स के स्थान पे यदि मैंने क्या रखा, देखना ध्यान से, वाई के स्थान पे जीरो तो एक्स के स्थान पे सिक्स, यानी कि यदि एक्स स्थान पे यहाँ पे सिक्स है तो वाई हम लोग का जीरो आ रहा है, यानी कि यहाँ, और यहाँ हमेशा जीरो होता है जो कि मूल बिंदु होता है, जो जीरो कमा जीरो होता है, ठीक है। तो यहाँ मैं दूसरे कलर से लेता हूँ, यहाँ पे पॉइंट लगा देता हूँ भाई साहब रेड कलर की, ठीक है। चलो ये हम लोग का एक पॉइंट बन गई, डन है। अब इसी में मैंने एक और पॉइंट लगानी है, कौन, जब मैं एक्स के स्थान पे थ्री होगा तो वाई के स्थान पे वन होगा। एक्स पे थ्री देखूंगा कहाँ है, एक्स पे थ्री हम लोग का ये है और वाई पे वन कहाँ है, ये है। अब देखो आप यहाँ पॉइंट कहाँ लगाओगे यार, मुझे बताना। अब आप कहोगे सर मैं पॉइंट कहाँ लगाऊंगा, यही समस्या होती है, पॉइंट यही लगानी है दोनों चीजों के बीच में। यानी कि देखो अगर मैं अगर थ्री को लेके जाऊं और वन के समानांतर तो यह यहाँ पे आएगी, तो देखो ये इधर से वन आया और इधर से थ्री आया, यानी कि और तो जाकर के हमें ये बन पाया, क्या बन पाया, तो हम लोग का बन पाया थ्री कमा का वन। यहां पे क्या बन पाया था, तो बन पाया था सिक्स कमा का जीरो, डन है। तो दो पॉइंट हम लोग का हो गया। अब दोनों पॉइंट जब मिल गया तो इसे हम दोनों पॉइंट्स को रेखा से मिला देंगे, ठीक है। तो चलो इसे मिलाते हैं। यहां से मैं क्या करता हूं भाई साहब, एक रेखा लेता हूं, इसे खींचता हूं और खींच करके इसे मैं मिलाता हूं। ध्यान से देखना इस चीज को, ये रहा ऐसे, और इसको थोड़ा सा मुझे मूव करना होगा, थोड़ा सा मुझे मूव करना होगा ऐसे, ठीक है, थोड़ा सा नीचे करना होगा, देखना ये आ गई, ठीक है, डन है, ओके। तो ये रेखा हम लोग का बन गई। फिर इसमें भी हम तीर देंगे, तीर देना भूल मत जाना, ये तीर जरूर जाना कि जहां मन करे वहां तक बढ़ा सकते हैं, तीर का मतलब यही होता है। तो मेरा पहला जो है समीकरण का हल वो निकल करके चला आया। अब मैं चाहूं तो यहां पे इसका नाम दे सकता हूं, आप इसमें ए बी कुछ भी दे सकते हो, पी क्यू कुछ भी दे सकते हो, तो मैं इसका इसका नाम दे देता हूं, ए वाला पॉइंट दे देता हूं, इसको मैं पॉइंट दे देता हूं, बी वाला पॉइंट है। डन है, कोई समस्या नहीं है, आप पी क्यू आर कुछ भी दे सकते हो, सही है। अब चलो, अब ये जिस समीकरण का मैंने आलेख खींचा है मैं उसका नाम लिखूंगा जरूर, ठीक है। तो चलो, ये किसका समीकरण है, ये पहला समीकरण। पहला समीकरण क्या था, x plus three Y बराबर सिक्स। तो मैं लिखूंगा, या तो यहां लिखो या तो यहां लिख दो, जहां पे स्पेस ज्यादा दिखे। तो x, x plus three y बराबर क्या था, x plus three Y बराबर सिक्स था, x plus three Y बराबर सिक्स, तो मैं वो लिख दूंगा x plus three Y बराबर सिक्स। ये पहला समीकरण मैंने लिख दिया, डन है। चलो, कुछ भी काट फूट नहीं करनी है और ध्यान देना अगर आपके कॉपी में भाई साहब मिटाने वाला बड़ा समस्या होती है यार। मैं बताऊं, जब मैं टेंथ का एग्जाम दिया देने गया था ना, मेरे पास भी बड़ी समस्या आई थी। मैं बना रहा था यार, रेखा कट नहीं रहती और जल्दी जल्दी के चक्कर में कई बार मिटा दिया था, ठीक है। तो आप भी गलती मत करना, ठीक है। चलो, ये हो गई। आपने क्या क्या दे दिया, जहां जहां पॉइंट है वो भी दे दिया और रेखा का भी नाम लिख दिया और ढांचा भी आपने बना दिया। अब हम इसी प्रकार इस दूसरे वाले समीकरण का हल निकालेंगे, ठीक है। तो मैं इस रफ कार्य को मिटा देता हूं, आप लोग क्या कर दोगे, कट कर देना, ठीक है। चलो, अब मैं फिर से क्या करूंगा, ब्लैक पेन लूंगा और ब्लैक पेन से यहां निकालूंगा समीकरण दो का हल। समीकरण दो का हल, समीकरण दो का हल निकालेंगे। अब समीकरण दो क्या है, ब्लू पेन लेंगे और चेक करेंगे, देखेंगे तो क्या है, two x minus three y बराबर बारह, टू एक्स माइनस का थ्री वाई बराबर बारह। अब जब two x minus three y बराबर बारह है तो एक्स की वैल्यू कैसे फाइंड होंगी, इसे थोड़ा सा सिंप्लीफाई करो तो टू एक्स, टू एक्स बराबर हो जाएगा बारह प्लस का थ्री वाई, कैसे, ये पक्षांतरित मैंने कर दिया, तो इसलिए x बराबर हम लोग को क्या हो जाएगी, बारह प्लस का थ्री वाई, और ये नीचे आपका दो है, इसको ये चल ये आपका गुणा है तो भाग में चला जाएगा, ये आपका बन गया। अब ये बन गया हम लोग का ये वाली पॉइंट, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग को क्या करना है, इसकी x और y की वैल्यू फाइंड करनी है, यानी कि समीकरण का हल निकालना है। फिर मैं दो ब्रैकेट बनाऊंगा और इसे मैं क्या कहा था भाई, ब्लैक पेन से बनाना, तो मैं भी ब्लैक पेन से बनाऊंगा तभी तो आप सीख पाओगे यार। चलो, तो ये मैंने क्या किया, ब्लैक पेन से आपके लिए चीज़ें बना दी, ऐसे और ऐसे और ऐसे। आप तीन पॉइंट निकाल सकते हो, एक पॉइंट निकाल सकते हो, कोई समस्या नहीं है यार। तीन भी निकालोगे वही होगा, दो निकालोगे तो वही होगा, तीन निकालते हो थोड़ी सी ज़्यादा टाइम लग जाती है, दो पे भी बनाओगे तभी बन जाता है। हालांकि बुक वगैरह में देखो तो ज़्यादा ज़्यादा दो ही पॉइंट बना है, देखो दो भी दो, दो ही दो ही पॉइंट बना है, या फिर कटेगा तो वहाँ तीसरा आ ही जाता है ऑटोमेटिक। चलो, उसे मतलब नहीं है। अब मैं इसे सॉल्व करूंगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करूंगा मैं, रफ कार्य, कोई भी कार्य करना कॉपी पे रफ कार्य लिख करके उसे कटकर जरूर जरूर देना। अब ये क्या है, X बराबर बारह प्लस का थ्री वाई बराबर यहाँ पे टू है, ठीक है। मैं यहाँ पे y के स्थान पे क्या रखूं, मैं रखता हूं जीरो और देखता हूं यदि मैं जीरो रखूं x बराबर तो क्या हो जाएगा बारह प्लस तीन गुणे जीरो और बट्टा ये हो जाएगा दो, तो x बराबर क्या हो जाएगा बारह और प्लस तीन में जीरो से करेंगे जीरो और बट्टा हो जाएगा दो, यानी कि x बराबर हो जाएगा बारह बट्टे का दो, यानी कि हो जाएगा हम लोग का सिक्स। यानी अब इसी चीज को मैं वहां पे लिखूंगा, क्या लिखूंगा कि यदि मैंने y के स्थान पे क्या रखा, जीरो रखा, तो हम लोगों का <coughs> माफ करना सिक्स आया। एक और मैं हल करूंगा इसको। अब मैं क्या करता हूं, x बराबर मुझे बताओ क्या रखूं, तो x बराबर मैं यहाँ पे एक नहीं एक रखेंगे तो बट्टा में ही आ जाएगा, दो रखता हूं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा बारह प्लस का थ्री वाई बट्टा जो टू है, तो मैं यहाँ पे क्या रखूंगा टू रखूंगा, तो x बराबर क्या हो जाएगा बारह प्लस तीन अगुणे दो बट्टा हो जाएगा यहाँ पे दो, दो माइनस दो रखते हैं, माइनस दो रखते हैं, ठीक है, वो सही रहेगा, क्योंकि अगर ज़्यादा अगर दो रख देंगे तो फिर ये ज़्यादा संख्या आ जाएगी, फिर हमारे ग्राफ में बहुत लंबा खींचना पड़ेगा ना, इसलिए माइनस दो रखूंगा ताकि वो माइनस हो जाए, ठीक है ना, ताकि कम हो जाए, छोटा हो जाए, यही दिमाग थोड़ा सा लगाना है, ठीक है ना। चलो आप दो रख सकते हो, माइनस दो रख सकते हो, उससे कोई समस्या नहीं है, हालांकि दो रखोगे तब भी आएगा, लेकिन क्या है ना कि वो जब अंक आएंगे ना दो पे तो थोड़ा सा लंबा आएगा खींचना, मतलब नौ दस पे चला जाएगा, तो उससे थोड़ी सी आ, पेज को बढ़ाना और लाइनिंग को दोबारा खींचना पड़ जाता है, इसलिए माइनस दो रखा ताकि मेरा आ जाए आंसर क्या चीज़ बारह और तीन दूनी माइनस का छः बट्टा दो, अब कितना आ जाएगा एक्स बराबर छः में बारह में से छः क्या हो जाएगा हमका छः, और छः में दो से कटेंगे हो जाएगा तीन। देखो ये छोटा अंक आया, ठीक है, तीन ही आएगा ना, सही है, तीन दूनी छः और बारह में से छः का छः। अगर मैं यहाँ पे प्लस रख देता तो कितना आ जाता तीन दूनी छः और बारह छः अठारह, अठारह में दो से भाग देता नौ आता। अब मेरे को यहाँ पे नौ वाले पे अंक पे कटाना पड़ता, ठीक है, तो वो भी मैंने नौ तक तो गया ही है, कोई दिक्कत तो नहीं था, ठीक है, तो नौ पे जाना पड़ता। हालांकि जितना छोटा हो सके आप दिमाग लगा लेना, नहीं होता है तो वही अंक रख के बनाना, कोई समस्या नहीं है, लेकिन जो आंसर लास्ट में आएगा ना, कुछ भी आप रखोगे आंसर एक ही आता है सबका, ठीक है। यानी क्या हुआ, जब आपने माइनस दो रखा, y के स्थान पे माइनस दो रखा, तो x की वैल्यू कितनी आई है देखना ध्यान से, तीन, तो मैं लिख दूंगा तीन। और इसका फिर मैं जैसे संरचना मैंने रेखा लिखा था, ये आ, आ, ग्राफ खींचा, आलेख खींचा, वैसे खींचना है। क्या करना है, जीरो पे छः आया है दूसरे वाला, मैं इसे दूसरा पेन लेता हूं, जीरो पे छः, तो सबसे पहले देखना x की पॉइंट लिखा जाता है, ये मैंने आपको बताना भूल गया था, सबसे पहले x की पॉइंट लिखना है, x पे क्या है सिक्स है, उसके बाद y पे जीरो है, तो x के बाद कितने हैं सिक्स, देखो ये सिक्स है और ये जीरो है, यानी कि ये यहीं पे पॉइंट आएगा, कहीं और नहीं जाएगा। तो पहला पॉइंट हम लोग का मिल गया इस रेखा का भी। तो साथियों अगला पॉइंट देखना क्या है, तीन कामा माइनस का दो। अब ध्यान से देखना, x पे तीन है और y पे माइनस दो, तो x पे तीन कहाँ है, ये है, और y पे माइनस दो है, y किधर है, इधर है। अब इन दोनों रेखा के एकदम समानांतर, एकदम बीचों बीच में, मतलब दोनों पे वही पॉइंट होना चाहिए यहाँ। तो ये हो जाएगा हम लोग का तीन कामा का माइनस दो, और इसे आप दर्शा सकते हो, आप दर्शा दो पी, जो भी दर्शाना हो दर्शा सकते हो, कोई समस्या नहीं है। डन है, ये वाली बन गई। अब एक पॉइंट हम लोग का मिला ये, और दूसरा पॉइंट मिला हम लोग का ये। अब इस पॉइंट से इस पॉइंट को हम लोग को मिला देना है स्केल की सहायता से, आपके पास स्केल होगा, और इस पॉइंट से इस पॉइंट पे आप लोग अच्छे तरीके से मिला देना इस तरीके से। तो मैं इसे क्या करता हूँ, मिला देता हूँ, ऐसे बनेगा ये, ठीक है। इसको ऐसे हम मिला देते हैं, ठीक है। चलो हो गई, डन। अब इसमें मैं क्या करता हूं, इसको भी तीर के ये वाला सिंबल दर्शा देता हूं। अब आप देख रहे हो कि ये दोनों रेखाएं किस पे कटी है, तो सिक्स कमा जीरो पे कटी है ना। तो इसका मतलब हो गया कि हम लोग का जो x की पॉइंट आई, यानी x का आंसर, x की वैल्यू, वो हम लोग का x बराबर आएगा सिक्स और y बराबर आएगा हम लोग का जीरो, ठीक है। यही हम लोग x और y का आंसर आया है। लेकिन बहुत सारे पॉइंट्स है जो लिखना है हम लोग को, जैसे इस वाले समीकरण लिखे तो हम लोग इसका भी समीकरण का नाम लिखेंगे। इस समीकरण का नाम क्या है हम लोग का, तो है two x minus three y बराबर बारह। तो टू एक्स यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे हम two x minus three y बराबर बारह लिखेंगे। ये सारा काम आप लोग पेंसिल से करना, मैं पेन से कर रहा हूँ, अलग अलग कलर से मैं लिख रहा हूँ इसलिए कि आपको समझ में आपको दिखे, इसलिए मैं लिख रहा हूँ, ठीक है। ये पॉइंट लिख दिया आपने, ये चीजें लिख दी, और यही आपका फाइनल का आंसर होता है। आपने रेखा भी दर्शा दी, ये भी दर्शा दिया, ये भी पॉइंट, ये भी पॉइंट, ये भी पॉइंट, ये भी पॉइंट। अब जहां जहां यार एक चीज और समझना, जहां जहां इसमें पॉइंट जो दिख रहे हैं, जहां जहां रेखा देखना कटा है, देखो यहाँ पे क्या कटा है, दो कामा, ये देखो देखो ये कितना, ये वाली टू पे कटा है ना, और इसमें क्या कटा है, एक से लेकर के मैंने यहाँ मिलाया ये वाली, तो थ्री कामा वन तो मैंने इसको पॉइंट को लिख दिया। आप चाहो तो इसको भी लिख सकते हो, इसको क्या लिख सकते हो, देखो एक्स के स्थान पे क्या रेखा गया है, ये सिक्स पे सिक्स कामा का टू लिख सकते हो। हालांकि नहीं लिखोगे तो कोई समस्या नहीं है, मेन जो पॉइंट है उसने आप, उसको आपने दर्शा दिया है, तो आपका इजीली और आसानी से ये ग्राफ बन करके रेडी हो चुका है। और ये वाला जो रफ कार्य है इसे आप लोग पेपर जमा करते वक्त इसे मिटा देना। अब आप देखोगे तो ये वाली हर एक पॉइंट आपने लिखा, देखो इस समीकरण के नाम भी लिख दिए थे, ये भी नाम लिख दिए थे, ये भी लिख दिए थे, ये जीरो का मान माइनस का फोर, ये आप लिखना चाहते हो यहाँ पे आप लिख सकते हो, ठीक है।
देखो यहाँ पे ये पॉइंट जिस पे मिली है ना उस पॉइंट को भी आप दर्शा सकते हो और उसका नाम दे सकते हो। किस पे, ये ये जीरो और फोर पे कटा हुआ है, इसका नाम आप दे सकते हो जीरो कमा माइनस का फोर, ये दे सकते हो, नहीं भी देखो तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन दे देना। देखो जहाँ पे कटा है उसको, ठीक है, ये जैसे आपको यहाँ पे दिया गया है, ठीक है, डन है, कोई समस्या है नहीं। तो ये आपने हर एक पॉइंट को अच्छे तरीके से कंप्लीट कर दिया। अब मैं जो तरीका आपको बताया, अब यहाँ पे आपको इस समीकरण के अनुसार जो मैंने बताई, आपके बुक में बहुत सारा एग्जाम्पल्स है, बहुत सारा क्वेश्चंस है। आज ही ग्राफ के कॉपी जाओ खरीद के लेके आओ और आज हर हाल में ये पांच मार्क्स वाला क्वेश्चन आपको सीख लेना है। अब भी अगर इसे कहोगे नहीं मैं कल जाऊंगा कल खरीद के लेके आऊंगा, फिर कल का काम कल रह जाएगा। इसलिए मेरी मानो तो आज आप आज ही जाओ और आज ही खरीदो और आज ही प्रैक्टिस कर लो और फिर एक बार एग्जाम के समय में कर लेना, आपकी पांच मार्क्स जो है ना वो आसानी से इजीली आपके आ जाएगी। ओके साथियों, इसी तरह की वीडियो देखने के लिए पसंद आए तो लाइक कमेंट जरूर करना। कैसा समझ में आया, कैसा लगा, क्या आज तक आपको जो दिक्कत होती है वो दिक्कत अब नहीं होगी, मुझे ऐसा लग रहा है, तो क्या आपको ऐसा भी लग रहा है तो मुझे बताइए कैसा वीडियो लगा, कैसा क्लास लगा। मैं मिलता रहूँगा आपके साथ, आपके बीच रहूँगा और आपकी हर एक समस्या का समाधान लेके आऊँगा। लव you साथियों, मैं मिलता हूँ अगले वाली क्लास में।